नमस्कार दोस्तों, जय श्री राधे। दोस्तों, आने वाले नए वर्ष की ढेर सारी शुभकामना आपको। मैं Anshultripathi, आपका ज्योतिषविद एवं वास्तुशास्त्री। हम किसी भी नई चीज की शुरुआत करते हैं उसके पहले धार्मिक अनुष्ठान जरूर करते हैं। कुछ ऐसे पूजन करते हैं जिससे हमारा वर्ष या हमारा काम या हमारा दिन या जो भी नया काम हो वो शुभ रहे। ऐसे तो हमारा हिंदू धर्म का वर्ष दूसरा होता है, लेकिन हिंदू धर्म दुनिया के सबसे ज्यादा समावेशित करने वाला धर्म है। कई संस्कृतियों को अपने अंदर समेटने की क्षमता है अगर किसी में, तो हिंदू धर्म में। उसी अनुसार आज के टाइम में हम लोग सब चीजें, डेट वगैरह सब इसी नए वर्ष के अनुसार ही प्रयोग कर रहे हैं। क्यों ना हम इस वर्ष की शुरुआत के लिए कुछ अनुष्ठान या कुछ ऐसे करें जिससे आने वाला वर्ष हर प्रकार से आपके लिए शुभ हो। यहां आपको हम दो चीजें बताएंगे जिसको करने से आपके पूरे वर्ष विशेष लाभ होगा, हर तरह की सुख समृद्धि प्राप्त होगी, चाहे वो व्यावसायिक होगी, चाहे वो शारीरिक होगी, चाहे किसी को मुकदमे की दिक्कत होगी, चाहे सामाजिक प्रतिष्ठा में समस्या होगी, सारी चीजों में आपको लाभ देने वाला है। सबसे पहले किसी भी चीज की शुरुआत के लिए गणेश जी की पूजा जरूर करनी चाहिए। अगर वर्ष के प्रारंभ में गणेश जी को आप दूब चढ़ाएं, अथर्वशीर्ष का पाठ करें या गणेश चालीसा का पाठ करके वर्ष का प्रारंभ करें, ये पूरे वर्ष के लिए विशेष शुभकारी होगा। यह है औपचारिक और प्रारंभ की प्रक्रिया। अब हम बात करते हैं उन दो उपचारों के संबंध में जिसे आपको पूरे वर्ष करना है। और मित्रों, अनुभव के तल पे मैंने देखा है ये दोनों उपचार लोगों के जीवन में कई बार बड़ी बड़ी समस्याओं की समाप्ति का मूल कारण बना है। करने को आप एक उपचार भी करें तो आपको विशेष लाभ होगा, नहीं तो आप दोनों करें, दोनों सहज हैं, ज्यादा समय नहीं लेने वाले उपचार हैं। पहला उपचार है दुर्गा जी के 32 नाम। ये आसानी से पुस्तकों में प्राप्त होने वाला नाम है। यह नाम अपने आप में विशेष ऊर्जा समेटे हुए है। आप वर्ष के प्रारंभ के दिन अभिजित मुहूर्त में संकल्प करें कि मैं पूरे वर्ष इस पाठ को करूंगा। आप देखेंगे ज्यादा नहीं, 30 से 40 दिन बीतते बीतते यह पाठ आपको पूर्ण प्रभाव दिखाना शुरू कर देगा। लेकिन प्रारंभ अभिजीत मुहूर्त में करिएगा। उसके बाद आप चाहे जब कर सकते हैं, सुबह और शाम दो समयों में, लेकिन प्रारंभ अभिजीत मुहूर्त में करिएगा। दुर्गा जी के 32 नाम, हर तरह की बीमारी समस्या को समाधान करने वाला यह पाठ है। कर्ज की स्थिति हो आप इसको कर सकते हैं, घर में कलह की स्थिति हो आप इसको कर सकते हैं। पूरे वर्ष आपका यह मंगलमय समय बीतेगा। अब हम बात करते हैं दूसरे उपचार की। दुर्गा जी से ही संबंधित उपचार है सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ। इसका भी प्रारंभ वर्ष के प्रारंभ में अभिजीत मुहूर्त में ही करें और संकल्प लें। गणेश जी की पूजा जरूर करिएगा, क्योंकि आपको पता है बिना गणेश जी की उपासना के किसी कार्य की प्राप्ति और पूर्णता नहीं होती है। ये दोनों उपचार आप कर सकते हैं, नहीं तो अपने आप में ये एक उपचार ही पर्याप्त है। दोनों ही बड़े छोटे हैं, कम समय लगता है। शुरू में पढ़ने में थोड़ी तकलीफ होगी, आप अभ्यास कर लें और इसको अनवरत करने का प्रयास करें। कोशिश करें जब इस पाठ को करें तो दीप जलता रहे, सामने माता जी की तस्वीर हो या किसी मंदिर में अगर करते हैं तो आपको इसका लाभ और ज्यादा मिलेगा। इन दोनों उपचारों से आप कुंडली के चाहे जो दोष हो या घर में कोई बाधा हो, सब चीजों पे आपको आराम मिलेगा। अगर आप नकारात्मक ऊर्जाओं से पीड़ित हैं, रोग से पीड़ित हैं, किसी तरीके की बाधा से, आप अपने संकल्प में ये बोलिए कि हम इस पीड़ा से पीड़ित हैं, आप इसको समाप्त करिए और इस पाठ को करिए। आप देखेंगे अद्भुत परिणाम आपको प्राप्त होगा। यह अनुभव सिद्ध उपचार है जिसको हमने कई लोगों पे फलित होते हुए देखा है। और अधिक जानकारी के लिए आप दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। अगर आपको अपनी कुंडली दिखानी है या वास्तु या अंक ज्योतिष संबंधी कोई बात करनी है तो आप दिए नंबर पर फोन कर सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में अपना प्रश्न छोड़ सकते हैं।
श्री राधे, धन्यवाद।
उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करना ना भूलें। ज्योतिष और पंचांग से जुड़ी जानकारी हम आपके लिए लाते रहेंगे, तो आपके अपने YouTube channel Jyotish Panchang को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे।